Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? तो आज मैं आप सब लोग के लिए लेकर आ गई हूँ एक और माइक्रोवेव की रेसिपी। आज हम लोग बनाने वाले हैं माइक्रोवेव में Baked potato. जब Baked potato बनाते हैं ना तो उसके लिए बहुत सारा टाइम लगता है, क्योंकि इसे ना हमें कन्वेक्शन मोड पे बनाना पड़ता है, बेक करना पड़ता है और इसके लिए जो टाइम होता है ना कम से कम एक घंटे का टाइम लगता है। लेकिन यदि आपके पास माइक्रोवेव है ना तो इस काम को आप बिल्कुल चुटकियों में कर सकते हैं। कैसे करेंगे वो सारी चीज़ें मैं डिटेल्स में आप लोग को वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए बिल्कुल देर नहीं करते हैं, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं और जल्दी से चलते हैं अपने किचन में और जल्दी जल्दी से फटाफट से Baked potato बनाते हैं और इन्जॉय करते हैं, क्योंकि ये इतनी टेस्टी रेसिपी है ना यार, एक बार आप बना लोगे ना तो बार बार इस रेसिपी को बनाओगे। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं, बातें नहीं करते, स्टार्ट करते हैं।
तो ये रहे Baked potato. यदि आपने अभी तक Baked potato की रेसिपी ट्राई नहीं की है तो मेरे कहने पर एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। मेरे घर में ये हर हफ्ते कम से कम एक या दो बार तो बनती ही है। और इस रेसिपी को आप डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में भी बना सकते हो। यदि आपको इसे और भी अलग अलग स्टाइल में सीखना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मैं बहुत सारी इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए ये कितना ज़्यादा चीज़ी है। वैसे तो Baked potato लोग कन्वेक्शन मोड पे बनाते हैं, लेकिन जब कन्वेक्शन मोड पे बनाते हैं ना तो इसे कुक होने में कम से कम एक घंटा लगता है। और वही काम जब हम माइक्रोवेव के माइक्रो मोड में कुछ ही मिनटों में कर सकते हैं तो हम एक घंटा क्यों बर्बाद करें। तो चलिए अब हम करते हैं इसको बनाना स्टार्ट। तो Baked potato बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो आलू लिए हैं, थोड़े बड़े साइज़ के आलू लिए हैं और इनको अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लिया है। जब आलू आप अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लें तब आपको आलू में इस तरह से कट लगाने हैं। कट लगाना ज़रूरी है देखिए आलू में, क्योंकि इससे कट लगाने से जो आलू होते हैं वो जल्दी कुक हो जाते हैं। यदि आप इस तरह से आलू में कट नहीं लगाएंगे तो जो आलू हैं वो जल्दी कुक नहीं होंगे, साथ में जो बीच में जो आलू रहते हैं ना वो कच्चे भी रह जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा आपको आलू में इस तरह से कट लगाना है। Then मैंने उसके बाद दिया है एक माइक्रोवेव सेफ प्लेट और उसमें इन आलू को रख दिया है। यदि आपके पास माइक्रोवेव सेफ प्लेट नहीं है तो आप डायरेक्ट जो ये कांच की प्लेट देख रहे हैं ना उसमें आलू रख सकते हैं, ठीक है। अब मैंने रख दिया है आलू को माइक्रोवेव में। अब हम माइक्रोवेव का मोड सेट करेंगे। तो यहाँ हम माइक्रोवेव का माइक्रो मोड सेट करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो पावर रखेंगे हम हाई, मेरे माइक्रोवेव का जो पावर है वो नाइन हंड्रेड what high है, तो मैंने उसी को सेट रखा है। Then उसके बाद हम यहाँ पर टाइम लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं टाइम लगा रही हूँ आठ मिनट का। आठ मिनट में जो आलू होते हैं ना वो कुक हो जाते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर जो आलू लिए हैं वो थोड़े से मीडियम साइज़ के लिए। यदि आप और भी ज़्यादा बड़े आलू लेते हैं, क्योंकि Baked potato बनाने के लिए और भी बिग साइज़ के भी आलू मिलते हैं, यदि आप वो लेते हैं तो आप लगाएंगे दस मिनट का टाइम, क्योंकि जब आलू थोड़े से बड़े साइज़ के होते हैं तो जो उनको कुक होने में का जो टाइम होता है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। लेकिन यार जितना मैंने बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, यदि आप उतने ही साइज़ के लेते हैं तो आप सिर्फ लगाइएगा आठ मिनट, ठीक है। तो यहाँ पर जो आठ मिनट हो चुके थे, अब मैं आलू को निकालती हूँ और आपको दिखाती हूँ ये किस तरह से कुक हुए हैं।
ये देखिए आठ मिनट में जो आलू हैं कितनी अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। आप इसकी स्किन देखिए कितनी अच्छी तरह से श्रिंक हो गई है। इसका मतलब जो आलू हैं अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, अब आपको एक नाइफ़ लेना है और इसमें कट लगाना है, क्योंकि इस आलू में हमें भरना है अंदर चीज़, ठीक है। तो इस तरह से मैं कट लगा रही हूँ और यदि आप चाहें तो हाथ से भी थोड़ा सा इस तरह से प्रेस भी करेंगे ना तो भी जो आलू में जगह बन जाएगी। पर मैंने थोड़ा इस तरह से कट लगाए हैं कि मुझ, क्योंकि मुझे अच्छी तरह से इसमें चीज़ स्टफ़ करना है। वैसे इसकी जो स्टफिंग होती है डिफरेंट डिफरेंट टाइप की होती है, लेकिन आज हम सिर्फ चीज़ ही इसमें डालेंगे। तो लेकिन सबसे पहले हम इसमें डालेंगे नमक अंदर की तरफ, जिससे कि जो आलू में अच्छी तरह से नमक चला जाए, ठीक है। Then उसके बाद अब हम डालेंगे इसमें चीज़, ठीक है। सिर्फ मैं यहाँ पर चीज़ डाल रही हूँ, बहुत सारी स्टफिंग बनती है। यदि आपको इसकी अलग अलग रेसिपी चाहिए है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं जल्दी से रेसिपी उसके लिए बना दूँगी। तो यहाँ पर मैंने ऊपर से चीज़ लगा दिया है। जब चीज़ आप अच्छी तरह से ऊपर में आलू से अच्छी तरह आलू को अच्छी तरह से चीज़ से भर देंगे, उसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें पिज़्ज़ा हर्ब्स डाल रही हूँ, बस हल्का सा ही डालना है आपको, ठीक है। Then उसके बाद हम इसमें ऊपर से डाल रही हूँ थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। Then उसके बाद अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ी सी जो ग्रीन चिली, मैंने बहुत बारीक बारीक ग्रीन चिली काटी है, उसको हमें इस तरह से ऊपर डाल देना है। और अब हम इसे रखेंगे माइक्रोवेव में सिर्फ थर्टी सेकेंड के लिए, जिससे कि जो हमने आलू में जो चीज़ डाला है वो मेल्ट हो जाए। तो आलू को इस तरह से आपको रख देना है, ठीक है। और उसके बाद माइक्रोवेव का जो माइक्रो मोड है वो हम सेट कर देंगे, पावर हाई रखेंगे और थर्टी सेकेंड का टाइम लगा देंगे। थर्टी सेकेंड में जो चीज़ होगा वो बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा और हमारे जो Baked potato हैं वो बिल्कुल रेडी हो जाएंगे। तो थर्टी सेकेंड हो चुके थे, अब मैं निकाल लेती हूँ आलू को। वाओ, कितने यम्मी दिख रहे हैं ना। एक बार इस रेसिपी को फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा, आप लोगों को सच में ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। I hope आप सब लोगों को ये मेरा छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आप लोगों को ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलती हूँ आप सब लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much watching my video. Bye bye.